एक दिन मैंने देखा एक यूट्यूबर था जो स्टेफ करी का ट्रेनिंग रेजिम को दो घंटे के लिए देख, देखता था, फॉलो करता था। शुरू शुरू में उसके केवल आठ परसेंट थ्री पॉइंटर्स जाते थे, मतलब थ्री पॉइंटर फेंकता था और बहुत कम जाते थे। और धीमे धीमे फिफ्टी डेज़ में, मुश्किल से दो महीने के अंदर अंदर उस डेलिबरेट प्ले की वजह से, उसकी जो रूटीन थी उसको फॉलो करने की वजह से उसके अंदर में फोर्टी परसेंट का इंप्रूवमेंट हो गया। तो ये बात तो एकदम साफ है कि डेलिबरेट प्ले की वजह से आपके अंदर में हारमोनियस पैशन स्पार्क होगा, चालू होगा और सस्टेन करेगा, चलता रहेगा। लेकिन सवाल ये है, क्या वो पैशन कई साल तक आप सस्टेन कर सकते हैं? नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस सीरीज़ में जिसको हम बोलते हैं हिडन टैलेंट। देखिए, जब इस तरह के बातों को हम सुनते हैं ना, हिडन टैलेंट, तो लगता है यस, एक बड़ा सा पेड़ है और उस पर फल लगा है और हम जाएंगे और वहाँ पर एक माली होगा, उसको बोलेंगे भाई ताज़ा ताज़ा फल तोड़, वो देगा और हम खट से उसको खा लेंगे। और उसमें भी जब कच्चा वाला फल होगा तो नहीं खाएंगे, पका हुआ खाएंगे। ऐसा नहीं है। हिडन टैलेंट को खोजने के लिए आपको ड्रिलिंग करनी होगी और उस ड्रिलिंग में कुछ प्रोसेस बताया गया है। उसमें से सबसे पहला प्रोसेस है स्किल्स ऑफ कैरेक्टर, कि अगर आपको अपना खुद का हिडन टैलेंट खोजना है तो you have to put yourself into discomfort. आपको अपने आप को डिस्कम्फर्ट पोजीशन में डालना होगा। खाली तैयारी करते रहो, तैयारी करते रहो, तैयारी करते रहो तो उसमें टैलेंट नहीं आएगा। ये हमने सबसे शुरू में पढ़ा था। उसके बाद हमने ये भी पढ़ा था कि आपको बनना होगा ह्यूमन स्पॉन्ज, जिसमें कि हमने एक एग्जाम्पल के ज़रिए देखा था कि अगर कोई आदमी आपको कोच करना चाहता है और आपको लगता है कि वो आदमी आपको कोच कर सकता है, तो <clears throat> जब वो आपकी कमियां बताए तो बिल्कुल मत रो, और अगर रुलाई आ रही है, आंसू बह रहे हैं तो छुपा के रो, नहीं तो आपको गाइड नहीं करेगा। ऐसे ही एक बंदी थी, she was working in hedge fund and then she became very successful, तो she was very coachable. तो उसमें जो भी चीज़ें, उसमें स्पॉन्ज की दो क्वालिटीज़ होती है, एक तो लेना और निकालना। सारी right information, right knowledge, right feedback लेना है और जो काम की नहीं है वो निकाल देना है। तो इसको भी आप ध्यान से स्टडी करिएगा, इसमें भी तीन चार वीडियोज़ हैं। थर्ड पॉइंट बड़ा सुनने में क्लीशे लगता है और आपको लगता होगा आपको समझ में आ गया, लेकिन आप इसको practice में नहीं डाल पाएंगे अगर आप उसको और गहरे से सुनेंगे नहीं और बाद में प्रैक्टिकल करने की कोशिश नहीं करेंगे। वो है द इम्परफेक्शनिस्ट्स।
जैसे हमारे अदम में कह रहे थे कि मैं एम्बिशियस हूँ और मुझे स्टॉक मार्केट में इनका इंटरेस्ट है, तो सक्सेसफुल बनना चाहते हैं, तो you have to start asking upside down question. जैसे कि कौन कौन सी कम से कम गलतियाँ करूँ, तो उसमें एक स्वीट स्पॉट खोजना होगा आपको फ्लॉड एंड फ्लॉलेस के बीच में। जब भी हम कोई काम करना चाहते हैं तो हम चाहते हैं फ्लॉलेस हो, परफेक्ट हो, तो ऐसा नहीं होगा। ज़्यादातर दुनिया यही कर रही है, फ्लॉलेस होने की कोशिश कर रही है, इसलिए नौकरी करती है। उसमें कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। आप जाते हैं, जो आपको काम दिया गया करते हैं, नहीं मन करता नहीं करते हैं, और अगर आपको फीडबैक मिलती है तो आपको चिढ़ते हैं, और लेकिन आपका सैलरी तो फ्लॉलेस है, आपको मिलेगी, उतनी मिलनी चाहिए। लेकिन जो लोग एंटरप्रेन्योर्स हैं, जो लोग अपने अपने आप से काम करने की कोशिश करते हैं, वो देखते हैं उनका ज़्यादातर काम फ्लॉड है, उनको इंप्रूव करने का मन करता है। तो एक पॉइंट है फ्लॉड एंड फ्लॉलेस, मतलब आपके काम की कमियां और आपका बिना कमियों वाला काम, इन दोनों के बीच का एक स्वीट स्पॉट खोजना है, और वो आप तभी कर पाएंगे जब आप अपने आप को एज इम्परफेक्शनिस्ट्स देखेंगे। इसके भी तीन चार वीडियोज़ हैं, उसको पढ़ना होगा, समझना होगा। तो ये तो थे स्किल्स ऑफ कैरेक्टर के। अगर आपको अपना हिडन टैलेंट खोजना है तो कौन-कौन से स्किल्स चाहिए, अपने आप को डिस्कम्फर्ट में डालना होगा, ह्यूमन स्पॉन्ज बनना होगा और इम्परफेक्शनिस्ट बनना होगा। अब सेकेंड पार्ट था स्ट्रक्चर्स ऑफ मोटिवेशन। अगर आपको मोटिवेटेड रहना है अपना टैलेंट को खोजने के लिए दस साल के लिए, बिकॉज कम से कम दस साल लग जाता है अपना पैशन पाने के लिए। जब आज शुरू करेंगे तब दस साल बाद, और ये अपने आप नहीं होता। आपने कोई कंपटीशन का एग्ज़ाम दे दिया, आप सेलेक्ट हो गए, आप एम्स में, आईआईटी में, हार्वर्ड में सिलेक्शन हो गया, आपने पढ़ लिया और उसके बाद आपने नौकरी चालू कर दी, लेकिन आपको इस पूरे प्रोसेस में बहुत गहराई से you are not enjoying that stuff, you are becoming very successful. जैसे हम सलमान खान के बारे में सुनते हैं, सैल खान, जिसने कि ये बनाया था खान एकेडमी, तो वो he was a investment banker but he never enjoyed it. तो उसने फिर धीमे धीमे खान एकेडमी के वीडियोस बनाना शुरू किए, यूट्यूब के वीडियोस बनाए, और अब तो खैर वो बहुत ही बड़ा ऑर्गेनाइजेशन हो चुकी है, बिल गेट्स है। तो बोलता तो मुझे नहीं पसंद आता था इन्वेस्टमेंट बैंकिंग। तो उसमें भी आपको अपने आप को मोटिवेटेड रखना है तो सबसे पहली चीज़ करनी होगी ट्रांसफॉर्मिंग द डेली ग्राइंड, कि आपकी रोज़ की जो ग्राइंड है उसको ट्रांसफॉर्म करना होगा। उसी में हमने अब तक कितने वीडियोस पढ़े, एक, दो और मेरे ख्याल से तीन हो चुके हैं, तीन नहीं चार हो चुके हैं। अब आज नेक्स्ट है आउट ऑफ practice. हमने जो कल पढ़ा था उसमें ये पढ़ा था किस तरह से म्यूज़िक को बोलते हैं प्लेइंग म्यूज़िक। क्यों? गधा मजूरी करेंगे तो आप उसमें सीख नहीं सकते।
मुझे ये चीज़ बहुत दिनों बाद पता चली कि सारे के सारे म्यूज़िक के टीचर्स को जो होते हैं वो सिंगर्स क्यों नहीं होते, म्यूजिशियंस क्यों नहीं होते? क्योंकि उन बेचारों को प्ले नहीं कराया जाता, उनको स्लॉग कराया जाता है, एग्ज़ाम देना पड़ता है, तो इंटरेस्ट ख़त्म हो जाता है। तो अपने को उसमें आपको कल हमने ये भी पढ़ा था कि डिलिबरेट प्ले करना सीखिए, कुछ कुछ नया करके उसमें सीखने की कोशिश करिए, कुछ नया करिए। इसी में हम थोड़ा सा और आगे पढ़ के आगे पढ़ेंगे out of practice. Out of practice क्या है देखते हैं। As soon as I read about Brandon Payne philosophy of practice, I had to call him. Author कहते हैं जैसे ही मैंने ब्रैंडन पेनी के बारे में पढ़ा, मुझे उसकी practice की फिलोसफी जब मैंने सुनी तो मुझे लगा कि मैं इसको मिलूंगा ही। जब ब्रैंडन शार्लेट के सबर्स में बड़ा हो रहा था, उसका सपना था कि मुझे बास्केटबॉल प्लेयर बनना है। As the son of a basketball coach, he learned the fundamentals early. इसका जो पिता था वो खुद बास्केटबॉल का कोच था, इसलिए इसको बेसिक फंडामेंटल्स बहुत आसानी से जल्दी सीख लिया। उसने दोपहर शाम जब देखो तब हुप्स शूट किया करता था। क्या होता है हुप्स? अच्छा, जो आप बास्केट में फेंकते हैं। और इसके साथ साथ इसकी वजह से वो बन गया था शार्प शूटर। मतलब बहुत से लोग होते हैं जो बास्केट के शार्प शूटर्स हो जाते हैं। और इसने थ्री पॉइंटर डालना सीख लिया था। ये क्या होता है थ्री पॉइंटर?
बहुत दूर से एक डिस्टेंस होते हैं उस पर।
अच्छा, वहाँ से। But after arriving at Wingate University with aspiration to walk into basketball team, Brandon ran into a problem. खैर, उसका सपना था, वो विंगेट यूनिवर्सिटी में घुसा और उसको लग रहा था मैं बास्केटबॉल टीम का मेंबर बन जाऊंगा, लेकिन उसके सामने एक बड़ी प्रॉब्लम आई। When he saw an open spot, he couldn't beat his opponent to it. एक ओपन स्पॉट थी और उस ओपन स्पॉट के लिए मल्टीपल लोगों ने एग्ज़ाम देना था, लेकिन ये हार गया, वो स्पॉट मिली नहीं। जब भी वो खेलते समय दिखाता था कि मैं यहाँ जा रहा हूँ, फिर जाता था अदर साइड, तो बेचारा जो उसका कंपटीशन था, उसका जो ओपोनेंट था, उसके साथ लगा रहता था। Eventually Brandon's game hit a wall and he was told his basketball career was over. और इसके बाद फिर उसकी जो करियर थी उसके लिए लोगों ने कहा तुम नहीं खेल सकते, तुम उस लायक नहीं हो। It crushed him. इससे बेचारा एकदम मायूस हो गया। ब्रैंडन लैमेंट्स, उसके बाद बेचारा रोने लगा, दुखी हो गया। There is no worse feeling than someone telling you that you are done when you still love to play. Brandon कहता है सबसे ख़राब बात वही होती है जब कोई तुमसे कहता है कि तुम अब खेल नहीं सकते और तुम्हारे दिन ख़त्म हो गए हैं, जबकि तुम्हें अभी भी खेलना पसंद है।
Although Brandon loved to play, when it came to developing skills beyond shooting, he didn't love to practice. Brandon को खेलना तो पसंद था, लेकिन उसको सबसे ज़्यादा पसंद था शूट करना। इसके अलावा अगर कुछ और करना होता था तो उसको पसंद नहीं था। अगर वो चाहता था कि डिफेंडर, मतलब जो उसके सामने डिफेंड करने वाला ओपोनेंट है, उसको हटा करके अपना शॉट तैयार करे, इसके लिए उसको दो चीज़ों पर काम करना था, क्विकनेस एंड एजिलिटी, कि कितना जल्दी से जल्दी वो शूट कर सकता है और कितना अजाइल है वो, क्विक है basically. I was limited athletically, he admits, and I didn't do the things I needed to do. बोलते हैं मैं जो फिजिकल बॉडी थी ना मेरी बहुत चपल नहीं थी, बहुत क्विक नहीं था, मैं एथलीट नहीं था। जैसे इसके बारे में कहा जाता ना, जो हमारा क्रिकेटर है Kohli, he is a very good athlete, तो बोलते हैं मैं एथलीट नहीं था और जो चीज़ें मुझे करनी चाहिए थी वो मैं करता नहीं था, मतलब एक्सरसाइज वगैरह, practice वगैरह। He didn't do the necessary sprints to build his speed, the essential stretching exercises boost his flexibility, or required drills to improve his footwork. कुछ चीज़ें चाहिए होती हैं जैसे स्प्रिंट्स, दौड़ना ताकि उसके अंदर स्पीड आ सके, स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस ताकि उसकी फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ सके, और जो रिक्वायर्ड ड्रिल्स थे फुटवर्क के लिए वो नहीं करता था। ब्रैंडन ट्रांजिशनड टू कोचिंग, तो ब्रैंडन वहाँ से हट करके बोलते हैं जब मैं खेल नहीं सकता तो मैं कोचिंग करना शुरू कर दूँ। Now he had to motivate athletes to do the same some of the drills he had avoided. अब उसका काम था अपने स्टूडेंट्स को, एथलीट्स को वही चीज़ कराना जो खुद अवॉइड करता था। They loathed the wheezing exhaustion of full court sprint that burned their bodies and repetitive humdrum of footwork exercise that bored their minds. उन लोगों को बिल्कुल पसंद नहीं आता था दौड़ दौड़ के दौड़ना ताकि सांस फूले, और प्लस उनकी पूरी बॉडी बर्न आउट हो जाती थी बार बार वही रिपीटेटिव काम करके, और ये बोर हो चुके थे बच्चे। Like Brandon, they love to shoot. Basketball में सबको खाली एक ही चीज़ पसंद है, ब्रैंडन को भी जैसे उसके स्टूडेंट्स को भी, शूट करना, बस बास्केट में शूट करना। But the harmonious passion didn't spill over into the dullest drills, it seemed to make them even duller. लेकिन ये जो हारमोनियस पैशन है, उसका पैशन था बास्केटबॉल खेलना, तो ऐसा समझ में आता है कि ड्रिल्स में नहीं गया, खाली शूट करने के लिए तो मेरे अंदर पैशन है, लेकिन ड्रिल करने के लिए, practice करने के लिए नहीं था। It seemed to make them even duller. और जब वो करते थे तो लगता था कि और डल हो रहे हैं, practice करते करते और चिढ़ मच जाती थी जब ड्रिल करना पड़ता था। The joy of jump shots intensified the dread of endless dribbling. ये जंप शॉट क्या है?
कूद के।
नहीं, बास्केटबॉल में जंप शॉट वही है ना जो कूद करके डालते हैं। तो इसका जो जंप शॉट का जो जॉय था वो इंटेंसिफाई हो जाता था, intensified the dread of endless dribbling. इसका मतलब the joy of jump shot intensified the dreads of endless dribbling.
नहीं समझ में आया किसी को?
एक बार फिर से बोलो।
आपको आ गया क्या?
नहीं, नहीं आया तभी तो पूछ रहा हूँ। The joy of jump shots intensified the dread of endless dribbling.
Intensified मतलब?
बढ़ा दिया। जो जंप शॉट का मज़ा आता था उसकी वजह से डर, ड्रेड बढ़ जाता था एंडलेस ड्रिबलिंग का, कि ठीक है मैं जंप शॉट तो कर लूँगा लेकिन उसके बाद मुझे एंडलेस ड्रिबलिंग करनी पड़ेगी।
उससे पहले करनी पड़ेगी ना।
हम्म,
This, this sentence juxta- juxtaposes the joy experienced from making jump shots in basketball with the frustration of endlessly dribbling.
Simple सी बात यह है, अगर एक अच्छी फिल्म बनानी है तो आपको बहुत ऐसे काम करने पड़ेंगे जो बोरिंग है। अगर आपको एक स्पिरिचुअल टीचर बनना है तो आपको बहुत से ऐसे काम करने पड़ेंगे जो नॉन स्पिरिचुअल चीज़ें हैं। मैं एक एग्जाम्पल के तौर पर हूँ, मतलब कि आपको डर लगता है यार, यार फिर जाऊंगा ध्यान करने के लिए बैठूंगा तो नींद आएगी, योगा करना पड़ेगा और पता नहीं क्या क्या करना पड़ेगा। Passion for one task can lead us to neglect the less exciting ones on our plate. अगर हमारा एक काम में पैशन है तो उसमें उसी काम में हम लोग उन चीज़ों को नेग्लेक्ट कर देते हैं जो कम एक्साइटिंग है उस समय उसी काम में। It's a pattern I have demonstrated in research with former students Jihe Shin. और ये एक पैटर्न है जो इन्होंने जेहन शिन के साथ में दिखाया भी है कि जब भी हमको कोई पैशन मिलता है तो उसमें से एक खास चीज़ है जिसमें मुझे मज़ा आता है, वो तो करेंगे। ऐसे मैं ये वीडियो बनाता हूँ, ये वीडियो पढ़ के बनाना अपने आप में ही मेरा पैशन है, लेकिन इसके बाद का काम, एडिट करने का काम, टाइटल बनाने का काम, वीडियो में, अ, वेबसाइट पर डालने का काम, या बैंगलोर जाकर के वेबसाइट बनवाने का काम, या जो भी उस वो सब काम जो मुझे पसंद नहीं है, उधर में वो पैशन नहीं जाता। ये एक पैटर्न है, सबके साथ होता है। In one study, Korean sales people, we found that the more they loved their favorite tasks in the job, the worse they performed at their least favorite tasks. एक स्टडी हुई थी कोरिया में जहाँ पर सेल्समैन के साथ में देखा गया, अच्छे सेल्समैन को जो काम पसंद है वो तो अच्छे से करते हैं, लेकिन बाकी काम बहुत ख़राब तरीके से करते हैं। जाके सेल्स कर दिया, उसके बाद पोस्ट सेल्स फीडबैक नहीं ले रहे हैं या उसको क्लोज नहीं कर रहे हैं, कुछ और कर रहे हैं। We replicated that effect in an experiment giving people the boring tasks of copying the names and numbers from phone book. तो हमने इस चीज़ को रेप्लिकेट भी किया, लोगों को फ़ोन नंबर और नाम कॉपी करने के लिए दिया। They made more errors if they had randomly assigned them to watch fascinating YouTube videos first. अगर उन लोगों को आपने पहले अच्छे अच्छे यूट्यूब के वीडियोस दे दिए कि वो देख लो, उसके बाद ये काम करना, तो ढेर सारी गलतियां करते थे। They made errors. The contrast between the two tasks made the data entry even more mind numbing. एक तरफ बहुत अच्छा वीडियो देखा आपने, यूट्यूब का कोई फिल्म देखा, और उसके बाद आपको दिया जाता है माइंड, अ, बोरिंग काम, तो आप कर नहीं पाते। आपको बोरिंग काम करना होगा तभी आप बोरिंग काम को एंजॉय कर पाओगे।
Practice involves multiple skills and it's rare to love them all. अगर आपको कोई चीज़ practice करनी है टैलेंट खोजने के लिए, उसके लिए आपको मल्टीपल स्किल्स चाहिए और आपको सारे के सारी चीज़ें पसंद हो, वो चीज़ें बहुत रेयर है। Brandon started looking for ways to work harmonious passion into every element of practice. इसलिए ब्रैंडन ने खोजना शुरू कर दिया कि कैसे मैं उस पैशन को सभी चीज़ों में डालूं, डाल पाऊँ। Although he had, he couldn't subtract the pain from, from the drills, he could add pleasures to the process. अब वो ड्रिल्स में से दर्द तो हटा नहीं सकता, कोई आदमी दौड़ेगा तो बॉडी दर्द करेगी, लेकिन हाँ वो उस प्रोसेस में प्लेजर्स ऐड कर सकता था, मौज मस्ती ऐड कर सकता था। I wanted to create a system to make sure no player would fall victim to what I created for myself. बोलते हैं मैंने जो खुद के लिए एक गड्ढा बना दिया था कि मुझे जाने का मन नहीं करता था practice करने के लिए, ऐसा बाकी मेरे स्टूडेंट्स के साथ नहीं होना चाहिए। He would build the scaffolding to help athletes reach their potential by harnessing their love of the game. वो एक स्कैफोल्डिंग बनाएगा, एक ढांचा बनाएगा ताकि उन बच्चों को जो प्यार है, गेम से प्यार है, वो चीज़ उनको practice करने में भी हेल्प करे। In 2009, Brandon set up a training center for basketball players. 2009 में ब्रैंडन ने अपने प्लेयर्स के लिए एक ट्रेनिंग सेंटर बनाया। One day he crossed path with a young NBA player whose weakness had been readily apparent to scouts. और एक दिन उसको एक यंग NBA प्लेयर दिखाई दिया जिसकी कमियां बहुत आसानी से लोगों को दिखती थी। One wrote that he was extremely limited by his poor physical tools. किसी ने लिखा था, किसी कोच ने, कि इसका जो फिजिकल टूल है, मतलब फिजिकल मूवमेंट है, वो बहुत कमज़ोर है, बहुत मूव नहीं कर पाता। Another lamented he doesn't have size, the strength or the lateral quickness or athleticism. दूसरे ने उसी के बारे में कहा कि ना इसके पास साइज है, ना इसके पास स्ट्रेंथ है और ना ही तो इसके पास लैटरल क्विकनेस है, क्योंकि बास्केटबॉल में आपको लैटरली बहुत दौड़ना पड़ता है, सामने नहीं, साइड साइड में। He probably is never going to end up being a star in the league because of lack of explosiveness. अब उसके अंदर में ये सब चीज़ें नहीं हैं, इसलिए वो कभी भी लीग में, मतलब नेशनल लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे खेल नहीं पाएगा। Brandon recognized some of his own shortcomings in the player and handed him his business card. Brandon ने देखा इसके अंदर भी वही कमियां हैं जो मेरे अंदर थी, और इसने अपना business कार्ड उसको दे दिया कि मैं तुम्हें कोच करूंगा। They started working together the next morning. In his first full session of training with Brandon, the player set the NBA record for most three pointers made. जब पहला सीजन उसने practice किया उसकी ट्रेनिंग का, तो उसने सबसे ज़्यादा थ्री पॉइंटर्स बनाए थे, रिकॉर्ड बनाया। A few years later he was named as N B A's most valuable player in back to back seasons. और उसके बाद जितने भी गेम्स हुए उसमें वो सबसे वैल्यूबल प्लेयर माना गया बैक टू बैक सीजन में। His name was Stephen Curry. उस प्लेयर का नाम था स्टीफन करी। मैं तो उसको जानता नहीं हूँ, आप जानते होंगे।
अरे बहुत फेमस है ये।
सही में? भाई वाह, एक तरह से सचिन तेंदुलकर होगा अपनी फील्ड का। तो थोड़ा सा स्टीव करी का कैसे गेम चेंज हुआ उसको भी पढ़ लेते हैं। Changing the game.
Steph Curry was widely regarded as the best shooter in NBA history. Steph Curry को बहुत दूर दूर तक ये जा, जाना जाता है कि he is one of the best shooter in the NBA history. He is often said that what Michael Jordan did for the slam dunk, Curry has done for three pointers. कहा जाता है जो माइकल जॉर्डन ने स्लैम डंक के लिए किया, ये स्लैम डंक क्या है?
कूद के डालना,
अच्छा, कूद के डालना, जो उसने उसके लिए किया वो चीज़ करी ने किया थ्री पॉइंटर के लिए। थ्री पॉइंटर मतलब शायद दूर से डालना।
दूर से डालना।
He revolutionized the sports sport by turning it into a market manship contest. इस चीज़ को, पूरे गेम को उसने रेवोल्यूशनाइज कर दिया अपने इस हुनर की वजह से। The two previous record holders for the most three pointers in the career took over 1300 games to set their standards. इसके पहले जो दो रिकॉर्ड होल्डर्स थे उन्होंने अपना रिकॉर्ड बनाया था 1300 गेम्स में, और वहीं पर करी ने वही रिकॉर्ड तोड़ा सात सौ नवासी गेम्स में, ऑलमोस्ट आधे गेम्स में। Despite being the son of an NBA player, Curry didn't get a single scholarship offer from the top basketball programs. जबकि इसका पिता बास्केटबॉल प्लेयर था, फिर भी इसको स्कॉलरशिप नहीं मिली किसी भी बड़े टॉप कॉलेज से, बास्केटबॉल के कॉलेज से। Coming out of high school he was massively underrated. जब वो हाई स्कूल से आया तो बहुत अंडररेटेड था, लोग इसको बहुत वैल्यू करते नहीं थे। On a five star scale he was branded as only three stars recruit. Five star के लेवल पे वो खाली थ्री स्टार मिले थे इसको। कोच का फीडबैक था दैट ही इज़ ऑफुल, बहुत बेकार खेलता है, ये बॉल को स्टैंड में फेंक देता है, बाहर फेंक देता है। ही ड्रॉप्ड पासेस, जब कोई पास फेंकता है तो उसको गिरा देता है। ही ड्रिबल्ड ऑफ हिज फुट, और इसके फुट से बेचारा ड्रिबलिंग करता था, इसके अंदर में एजिलिटी नहीं है, और बार बार ये शॉट मिस करता था। But never ever once during the game did he blame an official or point a finger at a teammate. लेकिन इसकी खासियत थी, कभी भी उसने गेम में किसी ऑफिशियल को या अपने किसी टीममेट को ब्लेम नहीं किया आज तक। He was always cheering from the bench and he never flinched. That struck me. Author कहता है जब मैंने इसके गेम को देखा तो ये हमेशा अपनी पूरी टीम को चीयर करता रहता था और वो कभी फ्लिंच नहीं करता था। फ्लिंच मतलब
जी जी कतरा आता नहीं।
हाँ, कतराता नहीं था, झिझकता नहीं था। दैट स्टक मी. बोलता ये क्वालिटी मुझे बहुत अच्छी लगी। अभी मैं भी आया था अंदर, एक वीडियो आया था जिसमें मोदी जी को बड़ा सा माला पहनाया जा रहा था। देखा आपने वीडियो? वायरल हुआ है, देखा वीडियो?
फ़ोटो देख।
अरे उसका असली चीज़ें देखा ही नहीं आपने। उसमें बगल में एक कोई बहुत बड़ा पॉलिटिशियन खड़ा है, तो उस माले के अंदर वो भी आ रहा था, तो वो बेचारा सोच रहा है मैं अपने को इसमें रखूँ कि ना रखूँ, डालूँ कि ना डालूँ, और मोदी जी ऐसे खड़े हैं।
और सोच रहा है कि कहाँ से इशारा मिल जाए, मुझे अपने में डालना ही डालना है। <laughs> सो ही वॉज फ्लिंचिंग <laughs> सोच फिर हटा के बगल में खड़ा हो गया। <laughs> बहुत बहुत फनी वीडियो है। आप अब तो इस ज़माने में जहाँ पर स्लो मोशन में कैमरे के रिकॉर्डिंग्स होते हैं, आपकी माइक्रो इमोशंस भी दिख जाएंगे जो है। तो इसकी ये क्वालिटी बहुत अच्छी थी कि दूसरों को ब्लेम नहीं करता था। Those weren't the first sign of Curry's character skill. तो खैर ये उसका जो कैरेक्टर स्किल था कि ये ब्लेम नहीं करता था, लेकिन ये खाली पहला साइन नहीं था। When he was a kid hanging around with his father's team, one of the players noticed that Curry was little like a little sponge, soaking up information everywhere he went. जब वो बच्चा था, अपने पापा के साथ खेलता था, तो उस एक बंदे ने कहा था, एक प्लेयर ने कहा था, ये एक छोटा सा स्पॉन्ज की तरह है, जहां देखो जाता है और सारी इन्फॉर्मेशन सक कर लेता है। In high school, even when he was struggling, he had the determination to support his team and discipline to keep his cool. High school में जब वो खेल खेलते समय स्ट्रगल कर रहा था, फिर भी उसके अंदर में गुस्सा नहीं था, एंगर नहीं था, वो अपनी टीम को हमेशा सपोर्ट करता था और अपनी डिसिप्लिन को हमेशा मेंटेन रखता था, अपनी कूल रहता था हमेशा। But the research suggests that people with most discipline actually use the least amount of it. Research ये भी कहता है जिसके पास सबसे ज़्यादा डिसिप्लिन होता है वो सबसे कम यूज़ करते हैं उसको। भाई वाह। My colleague Angela Duckworth finds that instead of relying on willpower to push through the strenuous situation, they change the situation to make it less strenuous. बोल रहे हैं मेरे कलीग हैं एंजेला डकवर्थ, वो कहते हैं जिनके पास will power है, ध्यान से सुनिएगा, will power मतलब जैसे श्रीश है, कोशिश करते हैं अब मैं करूँगा करूँगा। जिनके पास will power है वो जानते हैं कि यहाँ पर मुझे will power लगाना पड़ेगा, इसलिए वो सिचुएशन को ही आसान करते हैं ताकि उनको will power ना लगाना पड़े। समझ में आया कुछ? मान लीजिए आपको सुबह सुबह उठना पड़ेगा और सुबह उठने के लिए बहुत will power चाहिए और आपके अंदर will power है तो आप समझदार हैं, बोलेंगे सुनो भाई जल्दी रात को सो जाते हैं, सुबह will, will power खर्च करने से अच्छा है जल्दी सो जाओ। ये है डकवर्थ का finding. A clear example comes from research on the marshmallow test. इसका बहुत अच्छा आंसर है मार्शमेलो टेस्ट, बहुत फेमस टेस्ट है। It's one of the most famous and the most misunderstood. बोलते हैं ये टेस्ट बहुत से लोग देखे हैं, पढ़े हैं और बहुत से लोगों ने इसके बारे में लिखा है, लेकिन उसको बहुत कम समझा गया है। Studies in the history of psychology, you are probably familiar with the classic version psychologists put a marshmallow on a plate and told 4-year-olds that if they could wait for a few minutes to eat, they would get 2 marshmallows. आपने इसको शायद पढ़ा हो, देखा भी हो कि इसमें एक कमरे में एक बच्चे को एक मार्शमेलो दे दिया जाता है, एक बड़ा सा मीठा, और बोला जाता है कि अगर तुम कुछ मिनट के लिए वेट कर लो, 2 4 5 मिनट के लिए वेट कर लो, तो तुम्हें 2 मिलेंगे।
Preschoolers who managed to resist the urge gobble up the marshmallow now for a bigger fluffy treat later ended up scoring higher on the SAT as teenagers, a finding that has been replicated recently. देखा ये गया है कि जो बच्चे फटाफट खा नहीं जाते मार्शमेलो, वेट करते हैं, उनको ज़्यादा एस ए टी स्कोर्स मिले हैं। ये चीज़ एक लंबी स्टडी हुई है, समझ में आ रहा है? When I first watched the video of the marshmallow test, I was expecting to see subset of kids with superior willpower. बोलते हैं जब मैं इसको देख रहा था मार्शमेलो टेस्ट के वीडियोस को, तो मुझे लग रहा था कि ऐसे बच्चे मिलेंगे जिनके पास ज़्यादा विल पावर है, तभी तो वेट कर पा रहे हैं मीठा खाने से पहले। What I saw instead was kids creating bits of scaffolding to remove the need for will power. लेकिन जो मुझे दिखाई दिया, जो पता नहीं लोगों को दिखा नहीं दिखा, कि मैं उन बच्चों को देख रहा था कि वो लोग स्कैफोल्डिंग बना रहे थे ताकि उनको विल पावर न लगाना पड़े। Some covered their eyes और द मार्शमेलो. जिन बच्चों ने वेट किया, बहुत देर तक नहीं खाया, वो या तो अपनी आंखें बंद कर लेते थे क्योंकि देखेंगे तो विल पावर लगाना पड़ेगा। कुछ बच्चे थे मार्शमेलो को छुपा देते थे ताकि देखना ना पड़े। Others sat on their hands. कुछ छोटे छोटे बच्चे थे अपने हाथ के ऊपर बैठ जाते थे कि मेरा हाथ ना जाए। One mushed the marshmallow into a ball and bounced it. एक बच्चा तो इतना समझदार कि उस मार्शमेलो को लिया, गोल बना करके उसके साथ खेलने लगा कि चलो खेलते रहो ताकि खाने का मन ना करे, और turn it into a toy, या उसको टॉय बना दिया। They had improvised their own forms of deliberate play. इन लोगों ने अपने तरीके का डेलिबरेट प्ले बनाया उसका। That's what Brandon Penny did for Stephen Curry. और यही चीज़ ब्रैंडन पेनी ने की थी स्टीफन करी के लिए, कि जहाँ पर विल पावर लगानी चाहिए वहाँ पर विल पावर ना लगाना पड़े, कुछ और करें ताकि आराम से वो काम हो सके। समझ में आ रहा है आप लोगों को? तो क्या किया? For the love of practice. Game अच्छा नहीं करने की कोशिश कर रहे हैं, for the love of practice, practice को लवेबल बना रहे हैं। Brandon has been training Curry for over a decade now. Brandon Curry को ट्रेन कर रहे हैं तकरीबन दस साल से। He told me he began with basic principles. तो उन्होंने मुझे बताया कि मैंने शुरू में एकदम बेसिक प्रिंसिपल से शुरू किया। There is no boring in our workouts. बोलते हैं हमारे वर्कआउट्स में जब हम practice करते हैं कोई भी चीज़ बोरिंग नहीं होती। He sets up scaffolding to make hardest parts of the practice easier. सबसे पहले वो जो सबसे मुश्किल पार्ट है उसको आसान करते हैं practice के। To help Curry make more progress while relying less on the sheer discipline. इसलिए ज़्यादा प्रोग्रेस होता है और उसमें कम से कम डिसिप्लिन लगाना पड़ता है। जैसे छोटी सी चीज़ है, वैभव कहते हैं, और अभी तक हम लोग उसके लिए रिलक्टेंट हैं, कर नहीं पा रहे हैं, बट करना चाहिए अपने को, कल कल से शुरू करेंगे कि अगर हम मोबाइल फ़ोन दूर रख देते हैं अपने से तो उसमें मोबाइल फ़ोन ना उठाएं, इसके लिए डिसिप्लिन नहीं लगानी पड़ी। जब हटा दिया तो एक तरह की स्कैफोल्डिंग है एडिटिंग के समय या इंपॉर्टेंट काम के समय।
To make practice fun while building the technical skills, Brandon created a menu of deliberate play activities. Practice को मजाकिया बनाने के लिए, फन बनाने के लिए ब्रैंडन ने एक मेनू बनाया है, कौन कौन सी चीज़ें हम कर सकते हैं डेलिबरेट प्ले करने के लिए। 21, you get a minute to score 21 points with 3 pointers, jump shot and, and layout, layups worth, worth up. एक 21 नंबर पे है, you get 1 minute to, to score 21 points with 3 pointers. आपको केवल एक मिनट के अंदर में 21 पॉइंट्स मिलेंगे अगर आप 3 पॉइंटर्स ट्राई करना चाहते हो। एक मिनट में 3 पॉइंटर्स फेंकने की कोशिश करो एक ही मिनट के अंदर अंदर। उसमें आप जंप शॉट भी ले सकते हो, लेअप्स भी ले सकते हो, ये सब अलग अलग टाइप के शॉट्स होंगे। But after each shot you have to sprint to the middle of the court and back. उसमें आपको पॉइंट ज़्यादा मिलेंगे, लेकिन अगर आपने पॉइंट ज़्यादा लिए तो आपको एक बार दौड़ना पड़ेगा उस पूरे कोर्ट में और वापस आना पड़ेगा। Getting out of breath during the game simulates the fatigue of the real game. और जब उस दौड़ने में जब आप थकते हैं तो ऐसा ही होता है जैसे कि रियल गेम में आप थकते हैं। Every drill is a game, Brandon explains. Brandon कहते हैं हमारा जितना भी practices है, हर एक ड्रिल हमारे लिए गेम है। There is always a time to beat. Time होता है, अगर वो टाइम को बीट कर, बीट करना होता है आपको। There is always number to beat. और हमेशा आपको खाली practice नहीं होती, आपको एक नंबर मिलता है कि उसको बीट करना है। If you beat the number and you don't beat the time, you still lose. अगर आपने वो नंबर पा लिया, जीत लिया, लेकिन आपने टाइम से नहीं जीता तो आप हार जाते हैं। The downside of competing against others is that you can win without improving. दिक्कत यह है जब दूसरों के साथ आप compete करते हैं, कंपटीशन करते हैं, तो बहुत बार आप बिना इम्प्रूव किए भी जीत सकते हैं। You might have a bad day और you might benefit from a stroke of good luck. हो सकता है आप इसलिए जीत जाते हैं क्योंकि आप इसलिए हार गए क्योंकि आपका बुरा दिन था आज, या आपकी किस्मत से आप जीत गए। In Brandon's form of deliberate play, the person you are competing with is your past self. और ब्रैंडन के केस में जब आप अपने काम को और अच्छा करने की कोशिश कर रहे हैं, आप किसी और से कम्पीट नहीं कर रहे हैं, आप अपने ही पास्ट सेल्फ से कम्पीट कर रहे हैं। The bar you are raising is your own future self. आप जो अपना औकात बढ़ा रहे हैं, बार बढ़ा रहे हैं, वो अपनी फ्यूचर सेल्फ के लिए बढ़ा रहे हैं। You are not aiming for perfect, you are shooting for better. आप एक परफेक्ट नहीं बनना चाहते, आप और बेटर बनना चाहते हैं अपने पास्ट से। The only way to win is to grow. अगर आप चाहते हैं अपने गेम में जीतना तो आपको क्या करना होगा? ग्रो करना होगा। I assumed it would be ideal to practice one skill until you make progress and only then move on to the next one. Author कहते हैं मैंने सोचा था अगर आप एक स्किल को practice कर रहे हो तो पहले एक स्किल को अच्छे से practice कर लो, सक्सेसफुल हो जाओ, फिर नेक्स्ट पे जाना, ऐसा मुझे लगता था। But rather than repeating the same challenge over and over, Brandon mixes them up. Brandon कहते हैं एक ही चीज़ को बार बार करने के बजाय अलग अलग चैलेंजेस को मिक्स करो।
In 20 minutes interval, Brandon has Curry bouncing from one shooting and quickness challenge to another. 20 मिनट की practice में, अ, करी बाउंस करते हैं from one shooting and quickness challenge to another. एक तरफ शूटिंग करते हैं और दूसरा चैलेंज होता है क्विक होने का। The variety isn't just motivating, it's also better for learning. इस वैरायटी से खाली मोटिवेशन नहीं आता है, उनको खेलने का मन करे, उनको ये अच्छा भी है, सीखने के लिए भी अच्छा है। Hundreds of experiments show that people improve faster when they alternate between two different skills. इसके हज़ारों एक्सपेरिमेंट्स हुए हैं, सैकड़ों एक्सपेरिमेंट्स हुए हैं जहाँ पर देखा गया है लोग ज़्यादा इंप्रूव करते हैं अगर वो डिफरेंट स्किल्स को मिक्स कर दें। अभी आप गाना गा रहे हैं, फिर हट करके मैथ्स करें, फिर गाना गाएँ, फिर मैथ्स करें, तो आप दोनों में इंप्रूव होते जाएँगे। The psychologist call it interleaving. Psychologist को बोलते हैं इंटरलीविंग। इसके बारे में हमने कहाँ पढ़ा था?
सक्सेस में।
हाँ, success in the age of AI. And it works in areas ranging from painting to math, especially when skills being developed are similar or complex. और ये सभी जगह काम करता है, चाहे मैथ्स हो चाहे पेंटिंग हो, अ, जब आप सिमिलर और कॉम्प्लेक्स स्किल डेवलप कर रहे हो। Even small tweaks like shifting between thinner and thicker paintbrush brush or slightly adjusting the weight of the basketball can make a big difference. अगर आप थोड़ा-थोड़ा ट्वीक करते हो, आप अगर पेंटर बनना चाहते हो तो कभी आप मोटे ब्रश से पेंट करो, कभी पतले ब्रश से। या जब आप बास्केटबॉल खेल रहे हो तो एक बार हल्के बास्केटबॉल से खेलो, एक बार पतले। क्रिकेट खेल रहे हो तो मोटे बैट से खेलो, कभी पतले बैट से। उससे भी बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। Deliberate play is particularly valuable for transforming the grind of summer practice. Deliberate play खास तौर से वैल्यूबल है जब आप समर practice को, ग्राइंड को ट्रांसफॉर्म करना चाहते हो। When there are multiple games per week, many athletes have little trouble staying motivated. जब हर हफ्ते बहुत से गेम्स होते हैं तो हर कोई मोटिवेटेड होता है। In the off season though it is easy to lose interest. लेकिन जब छुट्टियाँ हो जाती हैं तब हम आराम करना चाहते हैं, इंटरेस्ट खत्म हो जाता है। After rising star Luka Don Doncic showed up pre season of shape, he started training with Brandon and dropped weight while gaining speed. जब वो प्री सीजन में आया तो उस समय उसका शेप आउट हो गया था, मतलब मोटा वोटा हो गया था। He started training with Brandon, उसने ब्रैंडन के साथ ट्रेनिंग किया and he dropped weight while gaining speed. तो उसकी दो चीज़ें हुई, उसका वेट कम हुआ और उसकी स्पीड बढ़ गई। Unless you are playing pickup, summers are something sometimes long. अगर आप पिकअप नहीं खेल रहे हो, समर्स बहुत लंबे हो जाते हैं। इसका क्या मतलब है पिकअप? प्लेइंग, प्लेइंग पिकअप नहीं पता?
मुझे भी नहीं पता। The workouts can become little monotonous if you let them. अगर आप अपने वर्कआउट्स को, प्रैक्टिसेस को छोड़ दोगे, होने दोगे, तो मोनोटोनस और बोरिंग हो जाता है। Steph Curry told the reporter, deliberate play creates a game like situation with pressure. जब आप practice कर रहे हैं और उसमें आपने डेलिबरेट प्ले डाल दिया है तो वो एक तरह से गेम लाइक सिचुएशन हो जाता है जो आपके ऊपर प्रेशर डालता है, which means you have to stay locked in and focused. इसका मतलब है कि आपको दिमाग को और बॉडी को लॉक इन करना पड़ेगा और फोकस रखना पड़ेगा।
एक मिनट, क्या चीज़ मोनोटोनस होती है इसमें?
practice, अगर मान लीजिए आप
तो इसने ये अ, अ, लूका ने कैसे वजन भी घटाया और स्पीड भी बढ़ाई?
ये एग्जाम्पल दे रहे हैं कि लूका जब सब छुट्टियों के बाद आया तो वजन बढ़ गया था उसका। हर आदमी जब डेलिबरेट प्ले या practice नहीं कर रहा है, किसी भी तरह का practice नहीं कर रहा है, तो, तो वो आउट ऑफ शेप हो जाएगा। एक तबला प्लेयर है जाकिर हुसैन, वो कहते थे अगर मैं एक दिन न बजाऊं, नहीं अगर मैं क्या तीन दिन न बजाऊं तो लोगों को मालूम पड़ जाएगा, दो दिन न बजाऊं तो मेरे गुरु को मालूम पड़ जाएगा, लेकिन अगर एक दिन न बजाऊं तो मुझे मालूम पड़ जाता है। आप इकट्ठे होकर के रोज़ practice करो। ये है जो उसकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, वो साइज़ है। वो सिक्स टू है क्या वो खुद, और उसका वजन है वन एटी फाइव पाउंड्स।
हम्म, लंबा है।
हम्म
नहीं लंबा।
बास्केटबॉल में एटलीस्ट सिक्स सेवन होना चाहिए वरना आप बास्केटबॉल नहीं कर सकते।
<laughs> सिक्स टू हाइट कम है उसकी, और उसका वेट भी वन एटी फाइव पाउंड है, इसलिए वो एक्सप्लोजिव हो करके और एक्यूरेसी से इसको बराबर कर देता है। He gives much of the credit to the deliberate play that Brandon organizes. और ये बोलता है ये सब इसलिए हुआ क्योंकि मैं डेलिबरेट प्ले करता हूँ ब्रैंडन के साथ में। It brings harmonious passion into practice. तो वो जो मुझे मज़ा आता है बास्केटबॉल खेलने में, वही मुझे मज़ा आता है practice करने में। And he gets more out of it because of his determination. और वो अपने डिटर्मिनेशन से और भी करता है। He loves the process. उसको practice का प्रोसेस बहुत पसंद है। That's one of the things that ties all great athletes together. Curry बोलते हैं यही वो चीज़ है जिसमें सारे एथलीट्स साथ में हैं, सबको practice करना पसंद है। Curry's long time coach Steve Kerr observes there is a routine but it's really enjoyed each day. Steve Kerr कहते हैं, एक बहुत पुराने कोच हैं, कि एक रूटीन है, सारे practice, सारे जो प्लेयर्स होते हैं उनका एक रूटीन है, लेकिन वो सबको पसंद भी आता है। There is a passion that comes with it and that's what sustains it over time. एक पैशन आता है जो रोज़ practice से आता है और धीमे धीमे वो सस्टेन करता है। When you love sometimes something like those guys do, you work at it, you get better and you just keep going. जब आपको कोई चीज़ पसंद आती है, जैसे कि इन लोगों को पसंद है, तो आप उसके ऊपर काम करते हो, उसके ऊपर और बेटर होते हो, आप बस करते रहते हो, कीप गोइंग करते हो।
Although it may not turn you into a professional athlete, deliberate play can amplify your motivation and accelerate your development. हो सकता है आप इसके, इसके ज़रिए प्रोफेशनल एथलीट ना बनो, लेकिन डेलिबरेट प्ले की वजह से आपके अंदर में मोटिवेशन आएगा और आपका डेवलपमेंट भी बहुत फास्ट हो जाएगा। One day I saw a video of YouTuber who followed Steph Curry's training regime for two hours a day. एक दिन मैंने देखा एक यूट्यूबर था जो स्टेफ करी का ट्रेनिंग रेजिम को दो घंटे के लिए देख, देखता था, फॉलो करता था। At the start he made only eight percent of his three pointers. शुरू शुरू में उसके केवल आठ परसेंट थ्री पॉइंटर्स जाते थे, मतलब थ्री पॉइंटर फेंकता था और बहुत कम जाते थे। Over fifty day of deliberate play he travelled a great distance making forty percent of his same same shot. और धीमे धीमे फिफ्टी डेज में, मुश्किल से दो महीने के अंदर अंदर उस डेलिबरेट प्ले की वजह से, उसकी जो रूटीन थी उसको फॉलो करने की वजह से उसके अंदर में फोर्टी परसेंट का इंप्रूवमेंट हो गया। It's clear that deliberate play can spark and sustain harmonious passion. तो ये बात तो एकदम साफ है कि डेलिबरेट प्ले की वजह से आपके अंदर में हारमोनियस पैशन स्पार्क होगा, चालू होगा और सस्टेन करेगा, चलता रहेगा। But can that passion be maintained over long period of time? लेकिन सवाल ये है, क्या वो पैशन कई साल तक आप सस्टेन कर सकते हैं? Evelyn Glennie think so. She felt it for half century. Evelyn Glennie जो हमारी म्यूजिशियन थी, जो डेफ थी, वो बोलती है हाँ बिल्कुल कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने इसको पचास साल तक किया है, हाफ अ सेंचुरी तक किया है। She knows what research shows, even deliberate play shouldn't be done all day every day. वो ये जानती हैं, जो रिसर्च बताता है कि अगर आप डेलिबरेट प्ले भी कर रहे हो तो वो भी रोज़ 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 नहीं करना है। She learn this lesson the hard way, और इसके लिए उन्होंने बहुत झटके खाए हैं।
मतलब
हाँ, don't do it every day. इसमें भी अगर आपने उस practice को एंजॉय नहीं किया, आज नहीं मन कर रहा है और फिर भी किया, तो भी वो आपको फ्रस्ट्रेटिंग कर देगा।
जैसे थिंक स्ट्रेट में वो है हिट अ बॉल।
हाँ, आप जा रहे हैं, मुझे आज वीडियो बनाने का मन नहीं कर रहा है तो मैं ना बनाऊं, एक दो दिन ब्रेक ले लूं, तो ब्रेक लेना भी ज़रूरी है। तो वो हम कल पढ़ेंगे, गिव मी अ ब्रेक नाम के चैप्टर में।
नहीं आज मैंने एक्सरसाइज नहीं की क्योंकि मन नहीं कर रहा था।
अच्छा ठीक है।